jio phone me pdf file kaise khole. तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही सिखाने वाला हूं कि आप jio phone में कोई भी तरह का pdf file को कैसे खोल सकते हो। तो होता क्या है कि कितने बार हम लोग जो की है इंटरनेट से कोई pdf file डाउनलोड करते हैं, या आप सिंपल भाषा में कह सकते हो कोई डॉक्यूमेंट डाउनलोड करते हैं, और हम लोग जो की है उसको अपने jio phone में ओपन नहीं कर पाते हैं, क्योंकि jio phone का ऐसा सिस्टम बनाया हुआ है कि jio phone में डायरेक्टली pdf file open नहीं होता है। उसके लिए आपको एक चीज करना पड़ता है अपने jio phone में, तब जाके आपके फोन में आसानी से कोई भी pdf file खुलता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि कैसे करके आप कोई भी pdf file को jio phone में खोल सकते हो। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और प्रैक्टिकली सब कुछ सीख लेते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको अपने jio phone में इंटरनेट ऑन कर लेना है। चिंता मत करो, आपको बार बार इंटरनेट ऑन नहीं करना पड़ेगा, खाली आपको एक बार ही इंटरनेट ऑन करना है, वन टाइम। एक बार आपका सेटअप कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद आपको इंटरनेट ऑन नहीं करना पड़ेगा, फिर आप बिना इंटरनेट के ही कोई भी pdf file को खोल पाओगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इंटरनेट ऑन कर लेना है। यहाँ पे जो कि है मैं अपने फोन में वाईफाई कनेक्ट कर रखा हूँ। तो इधर में जो कि है सबसे पहले हम मेन्यू वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो हमारा मेन्यू खुल जाता है। अब हम लोग को क्या करना है, इधर में आपको देखने को मिलेगा जियो स्टोर, आपको जियो स्टोर को ओपन कर देना है। आप जियो स्टोर ओपन करोगे तो इसके अंदर में आपको देखने को मिलेगा बहुत सारे ऐप्स। तो ये हमारा अभी जियो स्टोर खुल रहा है, थोड़ा सा वेट कर लेते हैं खुलने का। तो जैसे कि आप देख सकते हो हमारा जियो स्टोर खुल गया है और सभी ऐप्स हमको लोग को देखिए इधर दिखा रहा है, ठीक है। तो हम लोग को क्या करना है, ऊपर में जो ये ऑल है इसको मूव करा करा के इस साइड ले जाना है। तो ऑल के बाद गेम्स है, फिर एंटरटेनमेंट है, तो हम लोग को इस तरफ ले जाना है। उसके लिए हम लोग को इस साइड वाला बटन टिपना है, इस पर हम क्लिक करेंगे तो अभी हमारा गेम्स पे आ गया। फिर हम एक बार क्लिक करेंगे तो एंटरटेनमेंट पे आ गया, फिर एक बार क्लिक करेंगे तो सोशल पे आ गया, फिर न्यूज़ पे जाना है, फिर न्यूज़ के बाद आपको देखने को मिलेगा यूटिलिटीज। तो यूटिलिटीज पे आके आपको रुक जाना है, ठीक है। तो यूटिलिटीज पे मैं आ गया, अब मैं रुक जाऊंगा। अब मैं ये नीचे वाला बटन क्लिक करूंगा तो नीचे अब मेरे को जाना है। नीचे जाएंगे जाएंगे जाते जाएंगे तो हम लोग को एक ऐप देखने को मिलेगा जिसका नाम होता है pdf viewer, ठीक है। आपको ये ऐप को अपने फोन में इंस्टॉल करना है, तो आप सिंपली ओके के बटन पे क्लिक कर देना एंड उसके बाद जो कि है इंस्टॉल के बटन पे क्लिक कर देना और आपका इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। तो थोड़ा सा वेट करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हो लिखा रहा है pdf viewer इंस्टॉल्ड। अब हम लोग को जो कि है सिंपली ऐप को पूरा कट कर देना है एंड उसके बाद हम लोग को अपने फोन में pdf viewer जो हमने अभी इंस्टॉल किया उसको खोल लेना है। तो हम pdf viewer को खोज लेते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हो हमारे फोन में ये pdf viewer नाम का एक ऐप आ गया। इसको हम लोग को सिंपली ओपन कर देना है। हम ओपन करेंगे तो फर्स्ट टाइम आपको कंटिन्यू करने के लिए कहेगा, तो आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको इधर नीचे वाला बटन देखने मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करते जाना है, करते जाना है, पूरा नीचे चले जाना है, ठीक है। जितने नीचे तक जा रहा है उतने नीचे तक आपको मेन है कि टर्म्स एंड कंडीशन एक्सेप्ट करना पड़ता है, इसलिए पूरा नीचे आपको जाना पड़ेगा। तो हम पूरा नीचे चलते जाते चलते जाते, तो जैसे कि आप देख सकते हो हम जो कि है पूरा नीचे आ चुके हैं। थोड़ा सा टाइम लगेगा आपको, ये बटन को क्लिक करके रखना है जब तक नीचे नहीं आता है। जब आप पूरा नीचे आ जाओगे तो यहाँ पे आपको नेक्स्ट का बटन आ जाएगा, तो आपको नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर देना है। आप इस पर क्लिक करोगे फिर से आपको इधर नीचे जाना है, प्राइवेसी पॉलिसी को भी एक्सेप्ट करना पड़ेगा। तो नीचे वाले बटन को क्लिक करके रखो जब तक आप पूरा नीचे नहीं पहुंच जाते हो। तो जैसे कि आप देख सकते हो हम प्राइवेसी पॉलिसी वाले पेज में भी पूरा नीचे पहुंच चुके हैं। अब सिंपली इधर एग्री का जो बटन है उस पर आपको क्लिक कर देना है।
एंड उसके बाद जो कि है अलाउ पे क्लिक कर देना है। एंड उसके बाद जैसे कि आप देख सकते हैं आपके फ़ोन में जितना भी pdf file है सब आपको यहाँ पे दिखने को मिल जाएगा, ठीक है। इधर इंटरनल स्टोरेज का pdf file है और इधर जो कि एसडी कार्ड का है। तो इधर आप साइड वाला बटन क्लिक करेंगे तो एसडी कार्ड का आ जाएगा। पर हमारे फ़ोन में कोई एसडी कार्ड मतलब मेमोरी कार्ड लगा नहीं है तो हम लोग के फ़ोन में मेमोरी कार्ड का कोई डेटा नहीं दिखाएगा। हम लोग के इंटरनल स्टोरेज में जैसे कि आप देख सकते हो बहुत सारा pdf file है और अगर मैं कोई भी pdf file खोलूंगा तो ये आसानी से खुल भी जाएगा। फॉर एग्जाम्पल के लिए मैं एक pdf file को ओके पे क्लिक करता हूँ और इसे ओपन करके भी आपको चेक करा रहा हूँ। तो थोड़ा सा वेट करते हैं जब तक ये खुल रहा है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं जो हमारा pdf file है पूरा खुल के आ गया, ठीक है। खुल ही रहा है, आस्ते आस्ते लोड ले रहा है और देख सकते हो आस्ते आस्ते करके ये पूरा pdf file हमारा लोड हो गया है, ठीक है। तो इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से कोई भी pdf file को खोल के देख सकते हो। और अभी ये छोटा छोटा दिख रहा है, इसको आप जूम वगैरह भी कर सकते हो। इधर ही आपको बटन मिल जाता है थ्री पे को अगर आप क्लिक करोगे तो आपका pdf file जूम होगा और अगर वन क्लिक करोगे तो आपका जूम आउट होगा, ठीक है। तो जूम इन जूम आउट करके भी आप बहुत ही आसानी से देख सकते हो। तो इस तरीके से आप कोई भी pdf file को jio phone में बहुत ही आसानी से खोल सकते हो। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो में एक लाइक जरूर कर देना और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे सब्सक्राइब का बटन है, सब्सक्राइब पे भी क्लिक कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय और जय हिंद।